To my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नवंबर में आई पांच बड़ी वैकेंसी के बारे में, जिसमें कोई मेन एग्जामिनेशन नहीं है और इसमें ट्वेल्थ पास भी भर सकते हैं, ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और बीई बीटेक भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे लोग एलिजिबल होने वाले हैं इस जॉब में। तो वीडियो को लाइक जरूर से करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना गाइस। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। एंड गाइस टोटल यहाँ पर देख सकते हो कितने वैकेंसी है, तो टोटल यहाँ पर twenty four thousand plus vacancy आई है। और बात करें यहाँ पर लास्ट डेट की, तो सभी के लास्ट डेट में मैं आपको बताने वाला हूँ कि लास्ट डेट क्या होने वाला है अप्लाई करने का। और गाइस इन सभी रिक्रूटमेंट की कोर्स आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इन सभी रिक्रूटमेंट की फुल कोर्स मिलेगी और साथ ही साथ आपको टेस्ट सीरीज में मिलेगा, तो ज़रूर से जाकर उसको ज्वाइन कर लेना। नीचे सभी के लिंक मैंने दे दिया है, तो ज़रूर से जाकर उसको ज्वाइन कर लेना गाइस। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं गाइस। सो गाइस इस लिस्ट में सबसे पहली वैकेंसी आई हुई है बिहार पुलिस की तरफ से, जिसमें कि आप देख सकते हो टोटल यहाँ पर कितने वैकेंसी है, चौरासी सौ प्लस यहाँ पर वैकेंसी है, ठीक है, चौरासी सौ पंद्रह यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। अगर इसकी लास्ट डेट अप्लाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो फोर्टीन दिसंबर यहाँ पर इसका लास्ट डेट दिया गया है अप्लाई करने का। अगर बात करें इसमें तो इसमें सिर्फ एक ही आपका एग्जाम होने वाला है, एक ही आपका रिटन टेस्ट होगा सिलेक्शन प्रोसेस में, बाकी आपका यहाँ पर जो होने वाला है वो फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सिर्फ एक ही एग्जाम यहाँ पर होने वाला है, इसमें इसमें भी कोई मेन एग्जामिनेशन नहीं होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में। एंड गाइस इस वैकेंसी की आपको कंप्लीट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जहां पर आपको यहां पर इसकी सिलेबस मिलने वाली है। नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग सभी क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, उसकी भी वीडियो मैंने बना दी है, तो दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। साथ ही साथ इसकी फुल कोर्स भी मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। तो जरूर से जाकर उसको चेकआउट कर लेना। अब बात करते हैं अगले वैकेंसी के बारे में गाइस। सो गाइस अगली वैकेंसी आई हुई है एसएससी की तरफ से, जो कि यहाँ पर सीएचएसएल के लिए निकाला गया था। तो सीएचएसएल में हर साल यहाँ पर अलग अलग पोस्ट वैकेंसी निकाली जाती है, जैसे कि आपका एलडीसी हो गया, डीईओ हो गया। तो इस साल ये वैकेंसी आई है और यहाँ पर ट्वेल्थ पास एलिजिबल है, ठीक है, प्लस टू के लिए निकाला गया है। आप यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट देख सकते हो, यहाँ पर जो आपका लास्ट डेट रहने वाला है फॉर्म फिलअप का, वो मैं आपको बता देता हूँ। पंद्रह दिसंबर आपका यहाँ पर लास्ट डेट होने वाला है। इसमें भी आपकी एक ही सीबीटी एग्जाम होगी, जिसकी यहाँ पर डेट मेंशन है, आप डेट भी देख सकते हो। इसमें दूसरी यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव पेपर होना है और बाकी आपका स्किल टेस्ट होगा, यानी कि इसमें भी कोई मेन एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है। तो आपके यहाँ पर लास्ट पेमेंट की भी डेट दी गई है और लास्ट डेट आप देख सकते हो इस फॉर्म की भरने की क्या है, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर यहाँ पर लास्ट डेट दिया गया है। वही बात करें इसमें वैकेंसी कितनी है, तो वैकेंसी इसमें पाँच हज़ार हर साल यहाँ पर निकाला जाता है। इस साल भी एक्सपेक्टेड है कि फाइव थाउजेंड वैकेंसी रिलीज़ करा जाएगा। एसएससी हमेशा अपनी वैकेंसी बाद में रिलीज़ करता है, तो यहाँ पर भी फाइव थाउजेंड वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। अब वही बात करें कि इसकी फुल कोर्स और इसकी सिलेबस की डिटेल के बारे में, तो सिलेबस की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको फॉर्म फिलअप के वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और गाइस इसकी फुल कोर्स की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर इसकी सॉल्व पेपर भी है, नाइन ईयर सॉल्व पेपर भी मिल रहा है, तो उसको भी जाकर जरूर से एक बार चेकआउट कर लेना। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ऐप को डाउनलोड करो, उसमें सब कुछ मिलेगा, इसकी फुल कोर्स और इसकी नाइन ईयर सॉल्व पेपर भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं अगले वैकेंसी के बारे में गाइज। अगली वैकेंसी आई हुई है यूपीपीसीएल की तरफ से, जिसमें कि पोस्ट है जूनियर इंजीनियर। अगर यहाँ पर इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो इसकी यहाँ पर डेट अभी देख सकते हो, फोर्थ दिसंबर से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा। अभी तक स्टार्ट नहीं किया गया, नोटिफिकेशन नवंबर में ही दे दिया गया था, ठीक है। उसकी अगर लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट आप यहाँ पर देख सकते हो अट्ठाईस दिसंबर आपका यहाँ पर लास्ट डेट होने वाला है UPPCL JE में फॉर्म फिलअप की। वही बात करें पोस्ट कितना है तो दो सौ से ज़्यादा यहाँ पर टोटल पोस्ट है गाइज, जिसमें कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच एलिजिबल है और आप इलेक्ट्रॉनिक्स से हो तो आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। थ्री ईयर यहाँ पर डिप्लोमा भी एलिजिबल है, ओके। तो अब बात करें गाइस यहाँ पर कि इसकी सिलेबस और जो नोटिफिकेशन आई है उसके बारे में, तो सिलेबस की जानकारी आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और साथ ही साथ इसकी फुल कोर्स यहाँ पर रमन सर के द्वारा बनाए गए फुल कोर्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ज्वाइन करो, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए वो कोर्स होने वाला है। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, तो जाकर उस पर ज़रूर से देखो और सब्सक्राइब कर लो उसको, ताकि आपको बेनिफिट मिलते रहें। अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में। एंड गाइज अगली वैकेंसी आई हुई है यूके ट्रिपल एस सी की तरफ से, जिसमें कि वीडियो की पोस्ट है और सारे पोस्ट है। तो पोस्ट के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले इसकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट आप देख सकते हो यहाँ पर दस नवंबर से इसकी फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुकी है और चौबीस दिसंबर तक इसकी यहाँ पर लास्ट डेट अप्लाई का दिया गया है। साथ ही बात करें यहाँ पर तो एडमिट कार्ड आपकी पंद्रह दिन पहले आ जाएगी और आपकी जो यहाँ पर आ, देख सकते हो एग्जाम डेट दिया गया वो इक्कीस मई, सॉरी यहाँ पर मई दिया गया है, ठीक है, मई दो हज़ार इक्कीस में आपके यहाँ पर इसकी एग्जाम कंडक्ट कराई जाएगी। वहीं अगर बात करें इसके सिलेबस के बारे में तो इसके सिलेबस की फुल डिटेल आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो कंप्लीट डिटेल्स मैंने उस सिलेबस में बताया, तो जाकर देखो। और इसके प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैंने वीडियो का लिंक आपको दे दिया है guys. So guys UK triple S C की तरफ से यहाँ पर वेरियस पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि आपका वीडियो का पोस्ट है, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, कितनी है, तीन सौ इक्यासी वैकेंसी है। अगर ओवरऑल बात करें तो ये ओवरऑल यहाँ पर आठ सौ से ज़्यादा यहाँ पर वैकेंसी दिया गया है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो ग्राम पंचायत डेवलपमेंट ऑफिसर का भी यहाँ पर वैकेंसी अच्छी खासी है, दो सौ बिरानवे है। इसकी बहुत ही जल्द मैं यहाँ पर प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर कराने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक जरूर से करना अगर आपको ये जॉब अपडेट अच्छी लग रही है तो गाइस। एंड गाइस लास्ट जो जॉब अपडेट है वो आई है यहाँ पर एसबीआई की तरफ से, जिसमें कि एक यहाँ पर आपका एग्ज़ाम होने वाला है, बाकी आपका स्किल टेस्ट के बेसिस पे यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो वैकेंसी है क्या, हालांकि ये एक ट्रेनिंग है, अप्रेंटिस की वैकेंसी है, जिसमें कि यहाँ पर टोटल पचासी सौ पोस्ट निकाला गया है। अगर यहाँ पर बात करें तो इसकी लास्ट डेट आप देख सकते हो दस दिसंबर तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है और इसमें वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है, सैलरी भी अच्छी खासी है, फिफ्टीन थाउजेंड आपकी फर्स्ट ईयर में है, सिक्सटीन थाउजेंड प्लस आपकी सेकेंड ईयर में और थर्ड ईयर में आपकी नाइनटीन थाउजेंड इसकी सैलरी होने वाली है। अगर इसके सिलेबस की बात करें और नोटिफिकेशन की तो आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो मिल जाएगा, मैंने कंप्लीट सिलेबस बताया है। और साथ ही साथ यहाँ पर इसकी एसबीआई की नोटिफिकेशन की भी वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और कंप्लीट कोर्स की भी डिटेल यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। Smartiee Zone ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसमें कि मैंने लिंक दिया है, फुल कोर्स का लिंक है इसका SBI Apprentice का। अगर आप वो कोर्स में इनरोल करते हो तो आप SBI क्लर्क भी उस कोर्स से कंप्लीट कर सकते हो। तो ये जो वैकेंसी है जिसमें कि ट्रेनिंग होगी आपकी अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब भी आप इस कोर्स के लिए तैयारी कर रहे हो तो आप SBI क्लर्क की तैयारी करो, क्योंकि उसी में इसका एग्जाम कवर हो जाएगा। अगर आप प्रॉपरली सिर्फ SBI Apprentice के लिए तैयारी करते हो थोड़ा सा आपके लिए कॉस्टली होगा, क्योंकि एक ट्रेनिंग है ना कि ये परमानेंट जॉब है, ठीक है। इसमें तीन साल का आपका ट्रेनिंग रहेगा, जिसमें सैलरी काफ़ी अच्छी खासी है और वैकेंसी भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी है, आपको फ़ायदा भी मिलने वाला है इसका। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप में भरते हो तो आपको यहाँ पर फ़ायदा भी मिलेगा, एक फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिल जाएगा और SBI क्लर्क में आप यहाँ पर जाने का आपका रास्ता भी खुल जाएगा, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट वैकेंसी है, अगर आप इसमें फॉर्म फिलअप करना चाहते हो तो नोटिफिकेशन को जरूर से चेकआउट करना गाइस। सो गाइस ये कुछ नवंबर में वैकेंसी आई है जिसमें कोई मेन एग्जामिनेशन आपका नहीं होने वाला है, सिर्फ एक ही आपका ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद आपका skill test and interview basis आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। तो ये गाइस कुछ आज की वीडियो है, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। इन सभी जॉब की यहाँ पर लास्ट डेट मैंने आपको बता दिया है। टोटल ओवर ऑल ओवर की बात करें यहाँ पर तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड यहाँ पर सॉरी हाँ ट्वेंटी फोर थाउजेंड यहाँ पर आपकी टोटल वैकेंसी आई हुई है और साथ ही साथ ग्रेजुएशन और ट्वेल्थ पास भी यहाँ पर एलिजिबल है, ठीक है। तो ये आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.